हाय गाइस, मैं हूं Ûmesh Dardila। अभी आप लोग देख रहे हैं Ûmesh Dardila Vlogs। दोस्तों, जैसे कि आ-, आप सभी जानते हैं कि अभी tamilnadu में क्या घटना घट रहा है। सभी बिहारी भाई को मार करके उनको भगाया जा रहा है। और जो हिंदी वाले हैं, बिहार का हो चाहे उड़ीसा का हो चाहे उत्तर प्रदेश का हो, कहीं का भी हो, अगर वो हिंदी भाषा बोल रहे हैं तो उसको जैसे बोलता है हिंदी भाषा उसको काट डालता है। तो कहीं ना कहीं क्या है कि यह बहुत गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और सरकार को, यानी कि जो पीएम है हमारे माननीय नरेंद्र मोदी जी, उनको भी एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि ये भी इंडिया में ही पड़ता है, ना कि विदेश में पड़ता है। आप इस पे एक्शन ले सकते हैं। तो जो मासूमों का जान जा रहा है ना, उसका बदला तो ज़रूर हम लोग लेंगे। अगर बिहारी उतर गए ना तो सारा tamilnadu को ना नाश करके ही छोड़ेंगे हम लोग, है ना। क्योंकि मर रहा है ना, गरीब का बच्चा ही मर रहा है। अगर tamilnadu वालों को ये पता नहीं है कि बिहारी में कितना पावर है, बउआ अगर बिहारी उठ गया ना तो साला तोहर tamilnadu कतऽ जेतो पता ना चलतो की। और हमारा सबसे बड़ा क्या है पता है, सबसे बड़ा चूतिया है बिहार का नेता सब, और कुछ नहीं। बिहार का जो नेता है ना वो सबसे बड़ा दोगला है, चूतिया है साला। कैसे दोगला है चूतिया आप लोग तो जानते ही हैं। <clears throat> साला यहाँ पर जो भी फैक्ट्री या कंपनी खुलता है खुलने नहीं देता है, और जो भी पहले से खुला हुआ है उसको बंद करवा देता है। अरे यहाँ पे जब बिहार में खुल जाएगा, कोई कंपनी खुल जाएगा, कोई फैक्ट्री खुल जाएगा, तो बिहारी मजदूर आखिर क्यों जाएगा दूसरे स्टेट में काम करने के लिए? सो तो होने नहीं देते हैं ना, सो करते हैं। तो हम सरकार से यही गुजारिश चाहते हैं कि, और सभी भाइयों को यही बोलते हैं कि आप सरकार से गुजारिश करें और ये वीडियो को सरकार तक ज़रूर पहुंचाएं, ताकि सरकार कुछ सुने। और अभी जो tamilnadu में बिहारियों को काट रहा है उस पर कम से कम रोक लगाया जाए। बहुत ऐसे गरीब आदमी हैं जो वहाँ पर गए हैं काम करने के लिए, घर पे उसका राह देखते होंगे, मम्मी पापा, उसका बेटा, बाल बच्चा सब देखते होंगे। और किसी का सुन, अगर सुनता होगा कि उसका जान चला गया होगा तो उसके घर परिवार में कैसा बीतता होगा, आप लोग थोड़ा सोचिए इस बात को। तो सरकार से यही गुजारिश है कि कृपया आप जो भी अभी फंसे हुए हैं उनको सही सलामत घर पहुंचाएं, है ना। और ये जो है उस पर कानून सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए ताकि ये चीज़ बंद हो सके अभी तक। अरे दि-, मतलब देख रहे हैं खुलेआम किसी को गला काट रहा है, किसी को एकदम, अ, कुल्हाड़ी से मार रहा है, किसी को, अ, चाकू मार रहा है, खुलेआम कर रहा है। तो पुलिस प्रशासन वहाँ का क्या कर रहा है सो बताओ। इंडिया में ही है ना, विदेश में तो नहीं है। तो नरेंद्र मोदी जी आप क्या कर रहे हैं सो बताइए।